SSC previous year question chapter wise में चैप्टर थ्री हम लोग करने जा रहे हैं, सिंबल्स एंड नोटेशंस, संकेत एवं चिन्ह। इसमें क्वेश्चन नंबर वन से लेके फाइव तक हम लोग करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन हमारा है कि अगर प्लस का मतलब गुणा हो और क्रॉस का मतलब घटाना हो, यानी मल्टीप्लिकेशन का मतलब घटाना हो, और भाग का मतलब जोड़ना हो और माइनस का मतलब भाग हो, तो एक सौ पचहत्तर माइनस पच्चीस भागा पाँच प्लस बीस गुणे तीन प्लस दस की वैल्यू क्या होगी। तो एकदम सिंपल है, जो यहाँ पे सिंबल लगा है उसके हिसाब से हमको नहीं करना है, इसको सिंबल को रिप्लेस करना है। क्या क्या कैसे रिप्लेस करना है, यहाँ माइनस की जगह पे क्या बोल रहे हैं, क्या आप लगाओ, भाग लगाओ। तो जो हमारा लिखा है एक सौ पचहत्तर माइनस पच्चीस भागा पाँच प्लस बीस गुणे तीन प्लस दस। अब इसकी जगह देखिए माइनस की जगह पे क्या कह रहे हैं, भाग है, तो ये हो जाएगा एक सौ पचहत्तर भागा पच्चीस। अगला आ गया क्या, भाग, भाग के स्थान पे क्या है, जोड़ना है, तो भाग के स्थान पे जोड़ना हो गया पाँच, प्लस के स्थान पे क्या है, गुणा, तो ये पाँच गुणे बीस हो जाएगा, और गुणा की जगह पे घटाना है तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस थ्री, और प्लस की जगह पे क्या है, गुणा है, तो इंटू टेन। ये तो सबसे पहला काम हमने सिंबल को रिप्लेस कर लिया। अब हमारा जो रूल होता है, बदमाश रूल होता है, इसके हिसाब से इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है। ये क्या कहता है, अगर कोई ब्रैकेट है सबसे पहले उसको सॉल्व करते हैं, उसके बाद ऑफ, ऑफ का मतलब क्या होता है, का होता है, हिंदी में रहेगा तो का रहेगा और इंग्लिश में रहेगा तो आप, और आप का जगह पर क्या लगाते हैं हम लोग, मल्टीप्लिकेशन। उसके बाद क्या करते हैं, डिवीजन यानी भाग करते हैं, फिर क्या करते हैं, गुणा, और फिर जोड़, फिर घटाना। ये रूल हमारा होता है। अब सबसे पहले क्या करेंगे, ना तो इसमें ब्रैकेट है ना तो कहीं पे ऑफ लगा है का, तो सबसे पहला काम भाग करेंगे। तो एक सौ पचहत्तर भागा पच्चीस, तो एक सौ पचहत्तर भागा पच्चीस, तो ये हो जाएगा पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर, तो ये हो गया सात। अभी हमने सात कर दिया, तो चलिए एक बार और लिख लेते हैं, सात प्लस पाँच गुणे बीस माइनस तीन गुणे दस। अगला काम क्या करेंगे, भाग के बाद हम लोग मल्टीप्लिकेशन करेंगे, तो ये हो जाएगा सात प्लस पाँच गुणे बीस, ये हो गया आपका सौ, माइनस तीन गुणे दस हो गया तीस। अब इसको तो सिंपल सौ और सात को जोड़ लिए तो एक सौ सात हो गया और माइनस तीस, तो एक सौ सात से तीस घटाएंगे तो आपका आ जाएगा ये सिक्सटी थ्री, आ, ये आपका एक सत्तर, सेवेंटी सेवन हो जाएगा। ये एक सौ सात से तीस घटाएंगे तो आपका आ जाएगा सेवेंटी सेवन और ऑप्शन हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, माइनस का मतलब भाग है, प्लस का मतलब गुणा है, और भाग का मतलब घटाना है और गुणा का मतलब जोड़ना है, तो निम्नलिखित में से कौन सा सही है। चार ऑप्शन दिए हैं, पूछा है कौन सा सही है, तो ए ऑप्शन हम लोग चेक करते हैं लेकिन सिंबल रिप्लेस करके। तो ये हमारा ये क्या है, छः छः भागा बीस, तो भागा की जगह क्या है, घटाना, तो ये हो जाएगा छः माइनस बीस गुणे बारह है, तो गुणे की जगह पे क्या है, जोड़ना, तो प्लस हो जाएगा आपका बारह प्लस सात है तो प्लस की जगह पे गुणा हो जाएगा, तो ये गुणे सात हो जाएगा, माइनस वन और माइनस की जगह पे भाग है यानी divided by one equal to सत्तर। अब इसको सॉल्व करेंगे हम लोग बदमाश रूल से, फिर देखते हैं कि ये करेक्ट है कि नहीं करेक्ट है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, अगर कोई ब्रैकेट है तो उसको सॉल्व करते हैं, फिर का या ऑफ मतलब गुणा होता है वो सॉल्व करते हैं। अगर दोनों नहीं है तो फिर भाग, मल्टीप्लिकेशन, एडिशन, सब्सट्रैक्शन। तो सबसे पहले भाग करेंगे हम लोग, तो सात का एक में भाग कर देंगे तो ये हो जाएगा आपका छः माइनस बीस प्लस बारह गुणे सात भागा एक सात हो जाएगा, बराबर सत्तर लेके चलते हैं। अभी देखते हैं करेक्ट है कि नहीं। अगला काम गुणा करेंगे तो ये छः माइनस बीस प्लस बारह सत्ते चौरासी बराबर क्या देखते हैं सत्तर आता है, तो छः में से बीस घट जाएगा आपका, या चौरासी छः जोड़ लें आप, चौरासी और छः प्लस में है तो नब्बे हो जाएगा और नब्बे माइनस बीस बराबर सत्तर, तो ये देखिए सत्तर बराबर सत्तर आ गया। ऑप्शन ए ही हमारा करेक्ट हो गया, ऑप्शन ए करेक्ट हो गया। तो ऑप्शन बी चेक करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हम लोग चेक करके देख सकते हैं कि देखते हैं कि ये गलत है कि नहीं गलत है। देखिए ये छः प्लस बीस है तो ये हमारा क्या हो जाएगा, प्लस की जगह गुणा होगा, तो ये हो जाएगा छः गुणे बीस माइनस, माइनस की जगह भाग होगा यानी भागा बारह, फिर भागा सेवन, तो भागा की जगह घटाना होगा माइनस सेवन, गुणे एक है तो गुणे की जगह जोड़ना हो जाएगा तो प्लस एक बराबर देखते हैं बासठ आता है कि नहीं। अब भाग सबसे पहले करेंगे तो बीस भागा बारह, तो ये हो जाएगा छः गुणे बीस भागा बारह माइनस सात प्लस वन बराबर बासठ लेके चलते हैं। तो ये छः दूना बारह और दो दस ही बीस हो गया, तो ये दस माइनस सात प्लस एक, तो दस माइनस सात प्लस एक बराबर क्या बासठ होगा? बिल्कुल नहीं होगा। ये दस एक ग्यारह में से सात गए चार, तो चार बराबर बासठ नहीं होगा, तो ये ऑप्शन गलत है। इस हिसाब से आपका तीनों ऑप्शन गलत आ जाएंगे और ऑप्शन ए करेक्ट हो गया। क्वेश्चन नंबर तीन हमारा है, प्रतीकों के अनुसार दिए गए विकल्पों में सही उत्तर चुनें। यानी बारह स्टार तीन स्टार चार स्टार आठ बराबर जीरो है, तो यहाँ पे जो स्टार है उसकी जगह पे कौन से ऑप्शन वाले चिन्ह भरे जाएंगे। तो ऑप्शन ए चेक करते हैं हम लोग, क्या है माइनस प्लस प्लस, यानी बारह है आपका, ये तीन चार आठ बराबर जीरो। तो पहले क्या है माइनस फिर प्लस फिर प्लस। अब चेक करते हैं बारह में से तीन क्या आपका हो गया नौ प्लस चार प्लस आठ इक्वल टू जीरो, ये हमारा क्या हो गया ऑप्शन गलत हो गया। बी ऑप्शन चेक करते हैं, बारह तीन चार आठ बराबर जीरो, पहला क्या है भाग, अगला प्लस और फिर डिवीजन। तो अब सबसे पहले डिवीजन करेंगे, बारह का डिवीजन तीन से करेंगे तो हो जाएगा चार प्लस चार भागा आठ यानी चार बटा आठ, ये बराबर जीरो, ये भी जीरो के बराबर नहीं आएगा, ऑप्शन बी भी गलत हो गया। ऑप्शन सी चेक करते हैं, माइनस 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 लगा के, यानी बारह माइनस तीन माइनस चार माइनस आठ बराबर जीरो, तो बारह में से तीन गया नौ, नौ माइनस चार माइनस आठ बराबर जीरो, तो नौ में से चार गया पाँच हो गया, यानी नौ में से टोटल बारह घटेगा, तो ये भी आपका ऑप्शन करेक्ट नहीं है। तो डी चेक करते हैं, डी हमारा है भाग प्लस माइनस, तो बारह भागे तीन प्लस चार माइनस आठ बराबर जीरो, तो बारह में तीन से भाग देंगे तो हो जाएगा चार और प्लस चार माइनस आठ बराबर जीरो, चार चार जोड़े आठ हो गया, आठ माइनस आठ बराबर जीरो, तो ऑप्शन डी हमारा करेक्ट आ रहा है। तो कौन सा चिन्ह आपका लगेगा वहाँ पे, ऑप्शन डी, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो गया। क्वेश्चन फोर हम लोग करते हैं, सात स्टार चार स्टार आठ स्टार दो बराबर चौबीस, तो यहाँ पे स्टार की जगह पे कौन से ऑप्शन वाला चिन्ह भरा जाएगा, तो आपको एक एक ऑप्शन चेक करना पड़ेगा। हम लोग पहला ऑप्शन चेक करते हैं, तो ये सात चार आठ दो ये बराबर चौबीस, तो पहले ऑप्शन का चिन्ह भरेंगे, पहले माइनस फिर गुणा का और फिर गुणा का, तो ये हो जाएगा सात माइनस आठ चौके बत्तीस दुना चौंसठ बराबर चौबीस, तो ये हो जाएगा सात में से चौंसठ घटाएंगे तो ये आपका हो जाएगा माइनस फिफ्टी सेवन, तो minus fifty seven equal to twenty four आ रहा है, यानी ये वाला चिन्ह, ये दोनों बराबर नहीं है इसीलिए ये वाला चिन्ह नहीं फिट बैठ रहा है। ऑप्शन बी चेक करते हैं, सात चार आठ दो बराबर चौबीस, पहले माइनस फिर गुणा का फिर डिवीजन का, तो सात माइनस चार गुणे आठ भागा दो, सबसे पहले भाग करेंगे तो आठ भागा दो चार हो जाएगा बराबर चौबीस, यहाँ से फिर सात माइनस सोलह बराबर चौबीस, तो ये हो जाएगा माइनस नौ बराबर चौबीस, तो ये भी गलत हो गया क्योंकि ये दोनों बराबर नहीं है। ऑप्शन सी चेक करें तो सात चार आठ दो बराबर चौबीस, पहले क्रॉस फिर माइनस और फिर डिवीजन का, तो सात गुणे चार माइनस आठ भागा दो चार हो गया बराबर चौबीस, तो सात चौके अट्ठाईस माइनस चार बराबर चौबीस और अट्ठाईस से चार गया आपका चौबीस, तो चौबीस बराबर चौबीस यानी ऑप्शन सी वाला साइन करेक्ट हो गया, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो गया। क्वेश्चन नंबर फाइव करते हैं हम लोग, प्रतीकों के सही समुच्चय को चुने जो दिए गए समीकरण में व्यवस्थित हो जाएं, यानी तेईस स्टार छब्बीस स्टार सत्ताईस दिया है और हर ऑप्शन में दो दो सिंबल दिए हैं, तो कौन सा सिंबल फिट हो रहा है। तो ऑप्शन ए चेक करते हैं हम लोग, पहला सिंबल है प्लस थ्री बराबर और दूसरा सिंबल है इंटू वन बराबर। तो पहला सिंबल हम लोग पहले स्टार की जगह लिखते हैं, देखते हैं तेईस प्लस तीन बराबर, तेईस प्लस तीन बराबर आपका क्या आ जाएगा छब्बीस। अब अगला यहाँ पे रखें छब्बीस इंटू वन बराबर क्या सत्ताईस आ रहा है? नहीं आ रहा है, तो ये ऑप्शन हमारा गलत हो गया। ऑप्शन बी चेक करते हैं, तेईस गुणे तीन, तेईस गुणे तीन बराबर छब्बीस, यहीं पे ये गलत हो गया, तेईस तीन उनहत्तर हो जाएगा। ऑप्शन सी चेक करते हैं, पहला सिंबल क्या है? प्लस थ्री बराबर, यानी तेईस प्लस थ्री बराबर क्या आपका छब्बीस आ रहा है? हाँ छब्बीस आ गया, यानी पहला सिंबल फिट हो रहा है। अगला सिंबल छब्बीस स्टार की जगह अगला सिंबल लिखेंगे प्लस वन बराबर सत्ताईस, तो क्या ये सही है? छब्बीस प्लस वन बराबर सत्ताईस, तो सत्ताईस बराबर सत्ताईस, तो दोनों सिंबल हमारा सेट हो रहा है, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो गया।